मैं pawan bhadana आपको को जो कल LU का protest होने वाला है उसके संबंधित कुछ अपडेट देना चाहता हूँ। कुछ लोग डिस्टर्बिंग एलिमेंट बोल रहे हैं कि कल protest नहीं होगा, किसी को नहीं आना, ये लगा हुआ धारा 144 लगी हुई है, आचार संहिता लगी हुई है। तो सबसे पहले उनको मैं थोड़ा सा बताना चाहता हूँ कि ये कोई protest ऐसा नहीं है कि रोड पे protest होगा। ये जो आपके वाइस चांसलर हैं LU के, उनको एक ज्ञापन दिया जाएगा, जो विद्यार्थियों की समस्याएं हैं उनसे उनको अवगत कराया जाएगा, क्योंकि अभी तक यूनिवर्सिटी को यही नहीं पता है कि विद्यार्थियों को भी कुछ प्रॉब्लम है या उनको भी कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो उसके रिलेटेड ही है ये। और सभी बच्चे कल 11 बजे गेट नंबर 2 पर LU के मिलेंगे, उसके बाद ज्ञापन देने के लिए वाइस चांसलर के यहाँ पर जाएंगे। कुछ बच्चे कह रहे हैं कि आप लोग क्या कराना चाहते हो, कैंसिल क्यों कराना चाहते हो। तो सबसे पहले मैं बता दूं, हम कैंसिल नहीं कराना चाहते पेपर, हम इंटरनल असेसमेंट के बेसिस पर बच्चों को प्रमोट कराना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि अगर मैं आपको आंकड़े बताऊं तो करीब 25% बच्चे ऐसे हैं जिनकी आप सबको पता है कि ऑनलाइन पढ़ाई हुई है, तो ऑनलाइन पढ़ाई में 25% करीब बच्चा ऐसा है जिसकी स्मार्टफोन ना होने की वजह से पढ़ाई नहीं हो पाई है, जिसके पास स्मार्टफोन नहीं था, जिनके फ़ोन कुछ के ख़राब हो चुके थे। दूसरी चीज़, करीब 30% बच्चा ऐसा है जिसको कोविड के सिम्टम्स थे, जिसको कोविड हो चुका था, तो कोविड टाइम पे वो बच्चा पढ़ाई करता या अपनी हेल्थ पर ध्यान देता, तो इसकी वजह से बच्चों की पढ़ाई नहीं हो पाई है, करीब 30% बच्चे की। और करीब करीब 35% बच्चा ऐसा है जिसकी नेटवर्क की वजह से पढ़ाई नहीं हो पाई है। कई बारी टीचर्स के न-, मोबाइल का नेटवर्क की दिक्कत रही, वो पढ़ा नहीं पाए। कई बारी, अ, बच्चों के, अ, नेटवर्क की प्रॉब्लम नहीं आई। करीब 35% बच्चों की पढ़ाई नहीं हो पाई ड्यू टू, अ, नेटवर्क। और एक चीज़ और बताऊं, जो ऑनलाइन होता है ना बेटा, ऑनलाइन जो क्लासेज होती हैं उसमें मैथ्स को टीचर कैसे पढ़ाएगा, उसमें फिजिक्स के डेरिवेशन टीचर कैसे कराएगा? क्या सिर्फ उसमें स्क्रीन दिखा के कि ये डेरिवेशन है इसको टाप लो, इसको लिख लो, ये ऐसे थोड़ी पढ़ाई होती है। वो टीचर्स को भी पता है कि ठीक से नहीं पढ़ा पाए हैं वो ऑनलाइन में, सबको पता है ये चीज़, और आप पेपर ले रहे हैं। तो करीब करीब ना पैंसठ परसेंट, सिक्सटी फाइव परसेंट बच्चा ऐसा है जिसकी बैक आने वाली है अगर ऑफलाइन पेपर होता है। और आपको पता है कि अगर बैक आएगी तो क्या हाल होगा। करीब सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट बच्चा ऐसा है जिसकी मैथ्स में बैक लगेगी, जिसकी फिजिक्स में बैक लगेगी, जिसकी स्टैट्स में बैक लगेगी, जिसकी फाइनेंस में बैक लगेगी, जिसकी बिस-, बिजनेस स्टडीज में बैक लगेगी, जिसकी इकोनॉमिक्स के अंदर बैक लगेगी, उनका क्या होगा? अभी मेरे पास बच्चों का कॉल आ रहा है, सर जीएसटी समझ में नहीं आया, क्योंकि उन्होंने तो सिर्फ, अ, मोबाइल पे स्क्रीन दिखाई और कि नोट कर लो इसको। मुझे भी पता है टीचर ठीक से नहीं पढ़ा पाते ऑनलाइन में, आपको भी पता है, पूरी दुनिया को पता है। तो उसके बावजूद आप पेपर ले रहे हैं। जब वाइस चांसलर को पता है कि बच्चों की पढ़ाई नहीं हो पाई है, उसके बावजूद बच्चा पेपर कैसे देगा? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। तो सबसे निवेदन ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पहुँचे और जो ये डिस्टर्बिंग एलिमेंट है ना, जो आपके प्रोटेस्ट को रोकना, प्रोटेस्ट नहीं है यार एक तरीके से, ये सिर्फ ज्ञापन देना, उनको अवगत कराना है और वो आपके वाइस चांसलर पर डिपेंड करेगा। अगर जरा भी इंसानियत होगी तो उस पर सोचेंगे ज़रूर, यूनिवर्सिटी सोचेगी। ये कोई मार धाड़ वाला प्रोटेस्ट नहीं है, ये बहुत शांतिपूर्वक ज्ञापन देने के लिए भीड़ जारी है और बच्चों को सबको पहुंचना है। क्या यार आप लोग ना, डरना किसी को नहीं है, सबको साथ जाना, यूनिटी शो करनी है। अरे आप इलाहाबाद यूनिवर्सिटी को देखो ना, ऑनलाइन की डिमांड चल रही है वहां पर और बारात निकालते हैं वो लोग, बारात। आप लोग बीएचयू को देखिए, एमडीयू को देखिए। एमडीयू एक इतनी अच्छी यूनिवर्सिटी है हरियाणा के अंदर, मैं बता रहा हूँ रोहतक के अंदर, कि एमडीयू ने कितने ऑप्शन दिए हैं पता? ऑनलाइन कोई दे सकता है बच्चा, ऑफलाइन दे सकता है, और सिलेबस भी कम कर दिया, just because of unity of the student. अगर आपके अंदर यूनिटी है ना तो आप किसी को भी हिला सकते हो। हिलाने का मतलब ये नहीं कि मार धाड़ करनी है, नहीं नहीं नहीं, यूनिटी बहुत बड़ी चीज़ होती है। तो सबसे मेरा निवेदन है कि कल सभी LU के और एकेटीयू वाले बच्चे साथ दें, क्योंकि आपको भी काम करने पड़ने वाला है, LU आपके पूरा साथ रहेगा। तो कल 11 बजे गेट नंबर 2 पर सभी बच्चे पहुँचे। और जो ये आपका खुद का चैनल है Pawan Bhadana with student Ekta, इसको सब्सक्राइब कर लें और सारे बच्चे student ekta dot com पर रजिस्टर कर लें, जितने भी बच्चे, ताकि आगे आप सारी यूनिवर्सिटीज़ से कनेक्ट हो सकें, बहुत सारी कंपनी से कनेक्ट हो सकें। तो कल 11 बजे LU चलो, गेट नंबर 2। बाकी मेरी दुआएं आपके साथ हैं, मैं हमेशा साथ हूँ। जहाँ जब जब स्टूडेंट और अध्यापकों पर अत्याचार होगा, pawan bhadana हमेशा साथ रहेगा। तो जय हिंद, जय भारत। मुझे ये पता है कि जो आपके LU के वाइस चांसलर हैं वो बिल्कुल संज्ञान लेंगे और इस पे ज़रूर सोचेंगे। तो अभी रात हो रही है, मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ और हमेशा बनाता रहूँगा। तो स्टूडेंट एकता जिंदाबाद।